तो एक तो जैसे ब्रिफिंग का टाइमिंग हमारे साड़े दस बजे ना ठीक है तो साड़े दस बजे अपने आप ही पहुंच जाओ फिर बार बार बताने है वह आज तक के लिए था कल का जो भी टाइमिंग होगा संजीव आप लोगों को बता देगा और जो लेटेस्ट यह तो वह उसरा तुम आएं तो वह तक किसे को बोला जाएगा टिक अंटिक हीं इसके बाद SE जो भी लोग लाइफ कॉंपर में खड़े वे हैं उनकी खुद की ग्रूमिंग ये ध्यान रख लेना एप्रेंस आप लोगों को प्रॉपर पहनने है अपने एरिया की क्लेनिंग जैसे कल हम लोगों ने अपने अपनी एसोपीस का दर दिया था अपना यहां ता हो गया था कॉस्टमर से अच्छे से बात करनी है आपकी अपके प्रॉपर मेंगे होने चाहिए और कॉई होने चाहिए है जो भी आपका मीजा प्लायस अपकी सिफट पहले ही उस फ्रहने जाहिए झाहिए अफिनी फर वह तो आप उसको सउग्स कर सकते हो कि भई यह लो या वे लो उन से बात कर के उसमें ऐसे सर्मान बर्बानि इंलिए जैसा अभी आपके गुपता jee गुपता जी बात करने में अच्छी नहीं तो इस कला का यूस कर decis करना है अरणविंद्द आप नें तो आप लुग लाइफ पे हो ना तो कोशिश करो कि आप बात करो हैं राकेश यह मैनेजर हैं तो अभी आपकी उपर डूटी है ठीक है फिलाल बताएंगे है ना तो जो बात कर सकता है बात करो और जो नहीं कर रहा है वो सीखो कैसे हमको बात करती है तो यह कंप्लीटली सेल्स का बिजनस है जब तक आप बात नहीं करोगे कस्टमर को चीजे प्रॉपरली पता नहीं होगे वो हमसे खरीदेगा नहीं ठीक है यह हो गया हमारे पॉइंट है अब बाकी के जो हमारे जैसे जो भी यह हम देख रहे हैं हमारी एक तरीके से सॉफ्ट करी हैं अब आपको अपने डिपार्टमेंट के जो भी फ्रीजिस हैं उनके अपने जो अपने मैंने दो चीज बोली आपको क्लेनिंग का और टैंपरेचर का वह चिपकाना है मेरे पास फॉर्मेस पड़े है आज अतुलिया पूरा काम कर देना का गया वह ठीक है प्रमोजी अब गय्तार की किथ peeled welche अब जो हमारी बेकरी की है और जो हमारी पेश्कीवाली होगी हो सद्रूख्य कैसे करेगा कैसे कैसे हम लोगों को का ना है वह टाल की और बीदिवागी कुछ कोशन आ रहे हैं बता दो स्पेसिफिक अगर और हाइरिंग अभी और भी हाइरिंग होनी है थोड़ी क्लेनिंग अगयर कि हां जी कोई आप ने सुबह पचास पीस बना दिए वो दिन तक ही खतम होगी काउंटर पर बताओ स्पेसिफिक नहीं लेगा और ऐसा नहीं कि व सब्सक्राइब करें तो आप बताओ कि मेरे पास इतना पोर्शन है आप उसको सब्सक्राइब कर देगा हमारी मिठाई होगी हमारे डिजर्ट होगे तो अब बताओ यहीं जब कॉडिनेशन बनेगा ना तभी चीज़े ज्यादा प्रापर और बढ़िया तरीके से होंगी ठ आप आप कौन अभी थोड़ा सा आप को मालब काफी लोगों करने बता है आप बोले बुले थे तो यह वह थोड़ी है तो यह थोड़ी है यह तोड़ी है टीम को लीड करने का मतलब यह है आप अपना एक्सपिरेंस बताइए आप ने कहां गाम कर रहा है सेट तो होना ही है सेट करने के लिए हम लोग यहां पे आए ना तो मैरे का फंद्रा साल के प्रजेंस है अभी में रामजी फिल्म सिटी में काया बुबाइब काया धुबै काश्या हम टावड में काम किया में राजन्ट प्रजेंटि शबं में काम कर रहा है थिए तो तो इसलिए तर आया यह तो वैलकम ऑन बोड़े तो अगर अभी देखिएंगे वी साल थो यहां कितने साल का पांसोफ फॉलस साल का एक्सपीरिन्स है एधिया सुरेज जी सुरेज जी घ। है इंडोनेश्या वेदे फिता न हम लोगों कौन किया है शहां पटाईए पहले मेरा 11 साल के उमर में फ्री लाइन में फिला रहा था पहले मैंने गिलास दोए अधुमे एकल जाते थे अब तो सीधा चलता है यह कुश भी नहीं इस टेम पे पिर मैंने घल्वाइका खाना बनाया तब जाकर मैंने काम करें आप लोग को तो शिकाने से पर नहीं बाट है यह तो शिकाने के लिए आदमी को बुलाते हैं पर भी नहीं शीखता है और मैं 2006 से 2020 तक में इंडोनेशन में काम किया है तो कहने का मतलब आपके यहां हर किसी बाद इतना अच्छा अच्छा experience है तो जो भी नए हो चाहए आप लोग साथ में हो जो यह चाहिए ना अटो आपको जो में में जो लोग है उनके बारे में हम लोगों को पता हूने चाहिए ना तेक है लोग बताओ अपना experience बताओ कहां स्टार्टिंग से तो वहां मैंने कोई आठ साल काम किया है और उसके बाद मैंने कश्मीर में काम किया है पचास के लगबग आउक्टेट है तोटल कितना अब बहुत एक्सपीरियंस ने आपका भी जगो जितने भी लोग ने परसनल लेवल पर हर किसी की एहमियत है यह निया कि मैं यह आके सब कुछ करूं ऐसा कुछ नहीं है एक एक बंदा एक एक इंडिविजिवल का काम है यहां पर एक यह निया कि मैं हूं तो बेसारा काम आप लोगों को हम साथ देंगे अच्छी बात है नारायन शेफ है क्या सुरेशा आप भी बूलोगे नारायन जी है इदर दीरच जी है अतल है हमारे को सब्सक्राइब है आप लोगों को हम भी आएगे टाइम पर आओ सामान लेओ पर इदर हम क्याश काउंटर को भी समभलना है थोड़ा साथ टाइम को इसलिए टाइम पर आके सामान लेओ टाइम पर अच्छी से बात करो कस्टमर से चलिए सर थैंक्यू तो यह हमारी एक छोटी सी टीम थी ठीक है चोटी सी एक्छी बड़ी सी टीम है अभी तो और भी ल इंडस्ट्री का रूल है आएंगी जाएंगे बट सिस्टम से बना देने कि कि किसी की आने जाने से कोई फरक ना पड़े परसनली मैं यहीं चाहता हूं और मैं चाहूंगा कि आप लोग भी एसे ही चाहूं ठीक है चलिए कोई पर तक नहीं जाने चाहिए आप श्री में अब जैसे यह देख्यों алजाओ आप लोग हो अपनी अपनी अपने डीकाटमेंटी चाहलो करें तब हम गलतिया पगडबाते के इसकी गलती वहां जारी है, इसकी गलती उन्या है, वोछ चीज़ा है। उस से क्या होते ह। एक गलत एट उफेक्ट जाता है। आप कुछ भी काम कर रहे हो हर किसी की जूटी देश्पॉसिब्ल्टी है तो उसको पूरी करनी हो थ्यूसै। झाल